Hello friends, welcome to the success Kendra. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग bihar police constable की जो नई वैकेंसी आई है 8415 पदों पर, उसके लिए सामान्य विज्ञान का सेट वन कवर करेंगे। दोस्तों, आपकी जो एग्जाम डेट है वह 14 मार्च और 21 मार्च 2021 को निर्धारित है। तो बहुत ही कम समय अब आपकी एग्ज़ाम में है। अगर आप चाहते हैं कि अच्छे से प्रिपरेशन किया जाए तो आपको अभी से अपनी तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। मैं बता दूं कि हमारे चैनल के माध्यम से bihar police constable के लिए डेली प्रैक्टिस सेट चलाया जा रहा है। साथ ही साथ आपको टॉपिक वाइज सभी वीडियो भी उपलब्ध कराए जाएंगे। तो चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी कोई bihar police constable से संबंधित वीडियो अपलोड किया जाए उसका नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए आज का सेशन शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन है कि मांसपेशियों में दर्द के उपचार में उपयोग किया जाने वाला विकिरण कौन सा है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आपको आंसर पता है तो आप लोग कमेंट करके भी आंसर बता सकते हैं। सही आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इंफ्रारेड का उपयोग किया जाता है। इंफ्रारेड से जो है सिकाई किया जाता है, जिससे कि दर्द आराम हो जाता है। ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, दूसरा क्वेश्चन है कि लौंग एक मसाला पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है। तो फ्रेंड्स, लौंग जो है यह पौधे के फूल की कली से प्राप्त होता है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, पूछा जाता है कि केसर किससे प्राप्त किया जाता है, तो फ्रेंड्स केसर से जो है यह वर्तिकाग्र से प्राप्त किया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा जा चुका है। उसके बाद पूछा जाता है कि गोल मिर्च, तो गोल मिर्च जो है यह अधपके और सूखे फलों से प्राप्त किया जाता है। फिर पूछा जाता है कि काली मिर्च, तो फ्रेंड्स काली मिर्च जो है यह पके हुए सूखे फलों से प्राप्त होता है। ध्यान रखिएगा, सभी पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, और फ्रेंड्स इससे पहले हम लोगों ने bihar police constable के लिए पांच फुल लेंथ प्रैक्टिस सेट को कवर किया, यानी कि टोटल 100 क्वेश्चन वाले पांच सेट को हमने कवर किया है, जैसे कि आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तीसरा क्वेश्चन है कि गर्म करने पर एक अर्धचालक का प्रतिरोध पर क्या असर पड़ता है। तो देखिए, अर्धचालक यानी कि सेमीकंडक्टर, तो गर्म करने पर अर्धचालक का प्रतिरोध जो है यह घटता है, ध्यान रखिएगा घटता है, और चालक का प्रतिरोध जो है बढ़ता है। तो दोनों को ध्यान रखिएगा, अर्धचालक का प्रतिरोध घटता है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो निम्न में से कौन सा नहीं बदलता है। देखिए नहीं लिखा गया है, तो प्रकाश जब एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो उसकी आवृत्ति नहीं बदलती है, ध्यान रखिएगा आवृत्ति उसकी नहीं बदलती है। वेग जो है ये अलग अलग माध्यम में अलग अलग होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। प्रकाश का वेग सबसे अधिक निर्वात में होता है, कितना होता है? तो तीन गुना दस के पावर आठ मीटर पर सेकंड होता है निर्वात में, और सबसे अधिक होता है। क्लियर है। किसी माध्यम का अपवर्तनांक भिन्न भिन्न रंग के प्रकाश के लिए भिन्न भिन्न होता है, तो अपवर्तनांक भी चेंज होते रहता है, तरंग दैर्ध्य भी चेंज होता है, आवृत्ति चेंज नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि दूध किसका घटिया स्रोत है, यानी कि खराब स्रोत है। तो फ्रेंड्स दूध में देखिए कैल्शियम पाया जाता है, प्रोटीन पाया जाता है, कार्बोहाइड्रेट और वसा भी पाया जाता है। विटामिन सी जो है दूध में नहीं पाया जाता है, तो विटामिन सी का दूध जो है घटिया स्रोत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि एक पार्सेक होता है, तो देखिए पार्सेक है क्या? तो पार्सेक जो है फ्रेंड्स यह दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई है। आपसे पूछा जाए कि दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई कौन सी है, उसमें जो दिया रहे अगर प्रकाश वर्ष पार्सेक, तो ध्यान रखिएगा पार्सेक जो है सबसे बड़ी इकाई है, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद अगर बात करें तो एक पार्सेक बराबर होता है तीन दशमलव दो छः प्रकाश वर्ष, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। अगर पूछा जाए मीटर में कितना होता है, तो एक पार्सेक बराबर कितना मीटर होता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। एक पार्सेक में होता है तीन दशमलव जीरो आठ गुना दस के पावर सोलह मीटर, ठीक है, ध्यान रखिएगा। उसी तरह पूछा जाता है कि एक प्रकाश वर्ष में कितना मीटर होता है, तो एक प्रकाश वर्ष में यानी एक लाइट ईयर में जो है फ्रेंड्स ये होता है नौ दशमलव चार छः गुना दस के पावर पंद्रह मीटर, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पुलिस द्वारा नशे में गाड़ी चलाने वाले की सांस की जांच के लिए फिल्टर पेपर पर क्या होता है? तो देखते हैं पुलिस जो नशे के धुत जो गाड़ी सवार होते हैं उनका मुंह से सांस छोड़ा जाता है और उस पर जो है वो जो फिल्टर होता है उस पर पोटेशियम डाइक्रोमेट और सल्फ्यूरिक अम्ल होता है। सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर एट है कि बेंजीन में सिग्मा और पाई बॉन्ड, यानी कि सिग्मा और पाई बॉन्ड, ठीक है, ये सिग्मा का सिंबल है, ये पाई का सिग्मा सिंबल है। तो सिग्मा और पाई बॉन्ड की संख्या कितनी होती है? तो सबसे पहले तो आपको स्ट्रक्चर इसका पता होना चाहिए। तो देखिए बेंजीन का फॉर्मूला क्या होता है, सी सिक्स एच सिक्स होता है। अब इसका स्ट्रक्चर कैसे बनेगा, तो यहाँ मैं बना देता हूँ। देखिए ये क्या है, कार्बन है, कार्बन है, कितने कार्बन है, तो छः कार्बन है, हम लोग छः कार्बन यहाँ बैठा देंगे, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद देखिए हाइड्रोजन कितना है, तो हाइड्रोजन भी छः है, यानी कि एक हाइड्रोजन यहाँ आ जाएगा, एक यहाँ आ जाएगा, एक यहाँ आ जाएगा, एक यहाँ आ जाएगा, एक यहाँ और एक यहाँ आ जाएगा। तो देखिए जहाँ जहाँ सिंगल बॉन्ड है वहाँ सिग्मा बॉन्ड होगा। तो सिंगल बॉन्ड काउंट कर लीजिए, एक, एक यहाँ हाइड्रोजन पर दो, एक तीन, एक चार, एक पाँच, एक छः, छः हाइड्रोजन और छः कार्बन के बीच में छः सिग्मा बॉन्ड हो गया एक। और इसके बाद जहाँ जहाँ डबल बॉन्ड है, यहाँ डबल बॉन्ड है, यहाँ डबल बॉन्ड है, यहाँ डबल बॉन्ड है, तो यहाँ जो डबल बॉन्ड है यहाँ एक एक सिग्मा बॉन्ड है। तो देखिए एक यहाँ, एक यहाँ, दो, एक यहाँ भी तो है कार्बन कार्बन के बीच, तीन चार पाँच छः, तो टोटल कितने सिग्मा बॉन्ड हो गया, बारह सिग्मा बॉन्ड हो गया। और जहाँ जहाँ डबल बॉन्ड है वहाँ एक एक पाई बॉन्ड है। तो डबल बॉन्ड देखिए तीन ही जगह है, एक जगह यहाँ, एक जगह यहाँ, एक जगह यहाँ, तो तीन जो है पाई बॉन्ड है। तो बारह सिग्मा और तीन pi bond, option number C सही आंसर हो जाएगा। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन देखिए कि यूरिया में उपस्थित होने वाले तत्व कौन से हैं। तो सबसे पहले तो आपको यूरिया का फॉर्मूला पता होना चाहिए। देखिए यूरिया का फॉर्मूला होता है C H four N two O, ठीक है। कहीं कहीं आपको लिखा मिलेगा यूरिया का फॉर्मूला एक तरह से और लिखा जाता है N H two O N H two, तो बात वही है। देख लीजिए हाइड्रोजन कितना है, चार है, तो दो यहाँ हाइड्रोजन, दो यहाँ हाइड्रोजन, चार। कार्बन कितना है, एक है, तो यहाँ सी ओ होता है। तो देखिए कार्बन भी एक हो गया। उसके बाद देखिए ऑक्सीजन एक, तो ऑक्सीजन एक, नाइट्रोजन दो, तो यहाँ देखिए नाइट्रोजन एक और एक दो, तो या तो इस तरह मिले या फिर N H two C O N H two मिले, एक ही बात है। तो देखिए इसमें क्या क्या है, C H four N two O, देखिए इसमें क्या है, कार्बन हाइड्रोजन नाइट्रोजन ऑक्सीजन, यानी कि सभी एलिमेंट हैं, सभी तत्व हैं। चार तत्व ऑप्शन डी में जो दिया हुआ है ये सभी कार्बन हाइड्रोजन नाइट्रोजन और ऑक्सीजन है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए कि पेट्रोल तथा डीजल के अधूरे जलने से क्या उत्पन्न होती है। तो फ्रेंड्स यह खतरनाक गैस कार्बन मोनोऑक्साइड उत्पन्न होती है, जिससे कि है श्वसन में संबंधी जो है बीमारी होती है, सांस लेने में कठिनाई होती है और यहाँ तक कि दम घुटने से मृत्यु भी हो सकती है, ठीक है। कार्बन मोनोऑक्साइड ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा फ्रेंड्स, ये सारे प्रश्न जो है पिछले वर्ष बिहार की किसी न किसी परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं, इसलिए मैं करवा रहा हूँ। और ये सेट जो है कंटिन्यू आपके एग्जाम तक चलेगा, चाहे यह कितना भी सेट हो जाए, सौ सेट हो जाए या फिर दो सौ सेट हम लोग कवर कर लें, यह हमारे ऊपर डिपेंड है, ठीक है। तो ये कंटिन्यू चलेगा। विटामिन जो रक्त के थक्के बनाने में प्रभावी होता है, कौन सा विटामिन है? यह विटामिन के है। Option number C correct answer हो जाएगा, विटामिन के। विटामिन के का रासायनिक नाम पूछा जाता है, तो ध्यान रखिएगा विटामिन के का रासायनिक नाम जो है वो है फिलोक्विनोन। रासायनिक नाम भी आपको याद रखना होगा। हो सकता है कि विटामिन के ना लिख के ऑप्शन में फिलोक्विनोन दे, दे दिया जाए, तो ध्यान रखिएगा। विटामिन के जो है टमाटर, हरी सब्जियां और आंत में भी उत्पन्न होता है, मनुष्य के आंत में भी उत्पन्न होता है, ध्यान रखिएगा। चलिए विटामिन ए का रासायनिक नाम आपको पता होगा, रेटिनॉल है। इसकी कमी से रतौंधी होता है, संक्रमणों का खतरा बना होता है। विटामिन बी का रासायनिक नाम क्या है बताइए? तो देखिए विटामिन बी का रासायनिक नाम जो है फ्रेंड्स आप लोगों को बताना है, ठीक है। आप लोग बताइए विटामिन बी का रासायनिक नाम क्या है। और विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी रोग होता है। कौन सा रोग होता है? बेरी बेरी रोग होता है, ठीक है। विटामिन डी का रासायनिक नाम जो है यह कौन सा है? कैल्सीफेरॉल है। और इसकी कमी से जो है ऑस्टियोमलेशिया नामक रोग होता है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा एक महिला सेक्स हार्मोन है? तो देखिए महिला सेक्स हार्मोन जो है तीन इंपॉर्टेंट नाम आपको बताऊंगा। एक तो एस्ट्रोजन हो गया, यानी कि ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद एक दूसरा हार्मोन भी है, उसका नाम यहाँ पर मैं लिख देता हूँ प्रोजेस्टेरोन, ठीक है।
तीसरा हार्मोन है रिलैक्सिन। तो ये तीन महिला हार्मोन, सेक्स हार्मोन जो है आपको ध्यान रखना है, ठीक है। कौन कौन से? तो एस्ट्रोजन, प्रो, प्रोजेस्ट्रॉन और रिलैक्सिन। अगर पुरुष हार्मोन पूछा जाए तो ये जो टेस्टोस्टेरोन जो है यह पुरुष हार्मोन है, पुरुष सेक्स हार्मोन है, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए कि किस विटामिन की कमी से जनन क्षमता में कमी होती है। जनन क्षमता में कमी किस विटामिन की कमी से होती है? तो फ्रेंड्स ये होती है विटामिन ई की कमी से। और विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या होता है? तो इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, विटामिन ई का रासायनिक नाम जो है वो टोकोफेरॉल होता है। क्या होता है? टोकोफेरॉल होता है, याद रखिएगा। विटामिन ए का मैंने अभी बताया था रेटिनॉल होता है। विटामिन सी का एस्कॉर्बिक एसिड होता है। विटामिन डी का कैल्सीफेरॉल होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए कि इंसुलिन या ग्लूकेगॉन हमारे शरीर में किससे स्रावित होता है? तो फ्रेंड्स आप सभी को पता होगा कि इंसुलिन जो है एक हार्मोन है और इंसुलिन जो है यह आमाशय के एक भाग लैंगरहैंस की, किसके? लैंगरहैंस, यहाँ मैं लिख देता हूँ लैंगरहैंस की द्वीपिका बीटा कोशिका से या बीटा सेल कहिए, इसी से जो है स्रावित होता है, ठीक है। सही आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अग्नाशय से, ठीक है। और इसकी कमी से यानी कि इंसुलिन की कमी से डायबिटीज़ रोग होता है, मधुमेह बीमारी होती है। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, वीडियो अगर आपको पसंद आ रही है तो आप लोग यस टाइप कर दीजिए प्लीज़, और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। निम्न में से कौन सी दवा एक पीड़ाहारी है? तो इसमें से पीड़ाहारी जो है ये नवलजीन है। यह क्वेश्चन पिछले वर्ष bihar police constable की परीक्षा में पूछा गया था। पेनिसिलिन जो है यह क्या है? एंटीबायोटिक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि यदि किसी गतिशील वस्तु का द्रव्यमान आधा कर दिया जाए और उसकी चाल जो है दुगुनी कर दिया जाए तो उसकी गतिज ऊर्जा क्या हो जाएगी? तो देखिए गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला क्या होता है? हाफ एम we square होता है। आप सभी को उम्मीद है कि पता होगा, ठीक है। कहा जा रहा है कि इसका द्रव्यमान आधा कर दिया जाता है, तो देखिए द्रव्यमान आधा कर दिया मैंने और उसका वेग जो है दोगुना कर दिया, तो यानी कि भी था तो अब ये टू we हो गया, हो गया ना। अब इसको आप लोग सॉल्व कीजिए तो half m by two into इसका स्क्वायर हो जाएगा फोर we square. अब इसमें से आपको कुछ करना क्या होता है, कुछ नहीं छेड़ना, आपको इस फॉर्मूले के रूप में सब कुछ पहले अरेंज करना है। तो सबसे पहले तो हाफ एम we square लिख दिया, देखिए हाफ एम और we square आ गया। अब नीचे क्या बचा, फोर बाई टू हम लोगों का शेष रह जा रहा है, तो हम लोग यहाँ बाहर में फोर बाई टू लिख दीजिए, ठीक है। इस फॉर्मूले को आपको छेड़ना नहीं है। फोर बाई टू बचा था तो हमने यहाँ पर लिख दिया। अब देखिए दो से दो काट दीजिए तो ये कितना हो जाएगा, एक तो ये तो काइनेटिक एनर्जी हो गया और ये अब दो बाहर आ जाएगा तो यानी कि दो गुना हो जा रहा है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद है समझ गए होंगे। अगला क्वेश्चन देखिए कि आसमान का नीला रंग होने का कारण क्या है? तो फ्रेंड्स आसमान का नीला रंग का कारण जो होता है वह होता है सूर्य के प्रकाश के प्रकीर्णन, यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो है सही आंसर हो जाएगा। प्रकाश का प्रकीर्णन के कारण आकाश का रंग नीला दिखाई देता है। उसके बाद सूर्य उगते और डूबते समय प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण ही लाल दिखाई देता है, ठीक है, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से विषाणु जनित रोग है या रोग हैं? तो देखिए वायरस के द्वारा, विषाणु यानी अंग्रेजी में इसको वायरस कहा जाता है, ठीक है। तो वायरस के द्वारा एड्स भी होता है, एड्स जो है एचआईवी नामक वायरस से होता है, चिकन पॉक्स भी होता है और हेपेटाइटिस भी होता है। तो सही आंसर हो जाएगा उपर्युक्त में से सभी। देखिए एड्स जो है इसमें क्या होता है, शरीर की जो प्रतिरक्षा प्रणाली है, इम्यून सिस्टम है, वो प्रभावित होता है। चिकन पॉक्स में पूरा संपूर्ण शरीर ही प्रभावित होता है। हेपेटाइटिस जो है लीवर यानी कि यकृत प्रभावित होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस विटामिन का रासायनिक नाम साइनोकोबालामिन है? तो देखिए आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है। यहाँ मैं हिंदी में लिख देता हूँ, कोबाल्ट पाया जाता है, तो कोबाल्ट जो है फ्रेंड्स बी ट्वेल्व में पाया जाता है। तो देखिए साइनोकोबालामिन में आप देखिए कोबाला आ रहा है, यहाँ कोबाला यानी कि कोबाल्ट जैसा शब्द आ रहा है ना, तो इसी विटामिन बी बारह का नाम जो है साइनोकोबालामिन है। ऐसे आप लोग ट्रिक से याद रख सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए, और विटामिन के मैंने बता ही दिया था आपको, इसका जो रासायनिक नाम होता है विटामिन के का क्या होता है, तो फिलोक्विनोन होता है, ठीक है। विटामिन ई का भी मैंने बताया था आपको, टोकोफेरॉल होता है। विटामिन डी का भी बताया था, कैल्सीफेरॉल होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा कि कवक की कोशिका भित्ति किससे बनी होती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए फ्रेंड्स कवकों का अध्ययन क्या कहलाता है, तो कवकों का अध्ययन कहलाता है माइकोलॉजी, ठीक है, माफ कीजिएगा फाइकोलॉजी कहलाता है, ठीक है, फाइकोलॉजी कहलाता है कवकों का अध्ययन, सवाल का अध्ययन, कवकों का अध्ययन फाइकोलॉजी कहलाता है। और देखिए कोशिका भित्ति जो कवक की बनी होती है वो काइटिन की बनी होती है। किससे बनी होती है फ्रेंड्स? काइटिन की बनी होती है। एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि पादप की कोशिका भित्ति किससे बनी होती है, तो पादप की कोशिका भित्ति सेलुलोज की बनी होती है, ठीक है। कवक की कोशिका भित्ति काइटिन की बनी होती है, ध्यान रखिएगा। और फ्रेंड्स मैंने सही बताया था कि कवकों का अध्ययन जो है यह क्या कहलाता है, तो ये माइकोलॉजी कहलाता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा माइकोलॉजी। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लाइकेन एक अच्छे सूचक है। तो फ्रेंड्स लाइकेन जो है यह वायु प्रदूषण के सबसे अच्छे सूचक होते हैं, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, कोबाल्ट साठ समस्थानिक यानी कि कोबाल्ट सिक्सटी समस्थानिक का प्रयोग किसके उपचार में होता है? ये होता है फ्रेंड्स कर्क रोग के, ठीक है, यानी कि कैंसर में। कोबाल्ट साठ का जो है, कोबाल्ट साठ जो है यह कोबाल्ट का रेडियोधर्मी समस्थानिक है और इसका उपयोग कैंसर के इलाज में यानी कि कर्क रोग के इलाज में काम आने वाली मशीनों और जो चिकित्सीय उपकरण है उसमें किया जाता है। तो ध्यान रखिएगा कर्क रोग यानी कि कैंसर के इलाज में जो है इसका उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, कि निम्नलिखित में से कौन से रंग के लिए प्रकाश का प्रकीर्णन अधिकतम होता है? तो फ्रेंड्स प्रकाश का प्रकीर्णन जो है बैगनी रंग का सबसे अधिक होता है, लाल रंग का सबसे कम होता है, ठीक है। लाल रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है और बैगनी का तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है। तो जिसका तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक है उसका प्रकीर्णन कम होगा, जिसका तरंग दैर्ध्य कम है उसका प्रकीर्णन अधिक होगा। तो यानी कि बैगनी का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव शरीर की कौन सी सीरा में ऑक्सीजन सहित रक्त होता है? तो देखिए सीरा में जनरली जो है अशुद्ध रक्त पाया जाता है, लेकिन सीरा का एक जो भाग है, एक नाम है, एक पार्ट है जिसमें कि ऑक्सीजन सहित यानी कि शुद्ध रक्त रहता है, वो है प्लोमनरी सीरा, ठीक है। इसमें जो है शुद्ध रक्त रहता है यानी कि ऑक्सीजन सहित रक्त इसमें रहता है, क्लियर है। और धमनी में जो है, धमनी में ऑक्सीजन रहित यानी कि शुद्ध रक्त रहता है जनरली, लेकिन धमनी का एक पार्ट जो है प्लोमनरी धमनी, इसमें अशुद्ध रक्त रहता है यानी कि ऑक्सीजन रहित रक्त रहता है। अगला क्वेश्चन देखिए कि निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया ठोस को सीधे गैस में परिवर्तित करती है? तो ठोस को सीधे गैस में परिवर्तित करती है ऊर्ध्वपातन, ऊर्ध्वपातन, ठीक है, option number A correct answer होगा। 26 नंबर देखिए कि निम्न में से कौन सा पादप हार्मोन नहीं है? देखिए नहीं पूछा गया है, तो देखिए पादप हार्मोन जो है ये साइटोकाइनिन है, उसके बाद बात करें तो एथिलीन है, जिब्रेलिन्स है, और मैं नाम बताता हूँ ऑक्सिन्स है, यहाँ मैं लिख देता हूँ ऑक्सिन्स है। उसके बाद बात करें तो एब्सिसिक एसिड है, एब्सिसिक एसिड, ठीक है, एसिड यहाँ में एसिड है। उसके बाद अगर बात करें फ्रेंड्स तो फ्लोरोजिन्स है, फ्लोरोजिन्स। उसके बाद ट्राउमैटिन है, ठीक है, यहाँ छोटा सा लिख देता हूँ ट्राउमैटिन, ठीक है। तो ये जो है पादप हार्मोन है, ध्यान रखना है। कौन कौन से? Cytokinin, ethylene, gibberellins, auxins, abscisic acid, florigins और ट्राउमैटिन, ध्यान रखिएगा। तो इसमें से ये जो है पादप हार्मोन नहीं है। देखिए साइटोकाइनिन जो है कोशिका विभाजन में सहायक होता है, एथिलीन जो है फलों के पकाने में सहायक होता है, ठीक है। जिब्रेलिन्स जो है यह बौने पौधों को बड़ा बनाता है, ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिएगा। उसके बाद अगर बात करें हम लोग आगे की बात करें तो ये आप देख रहे हैं फ्लोरोजिन्स, यह फ्लोरो यानी कि फूल, ये फूलों को खिलाने में सहायक होता है, ऐसे रिलेट करके याद रखिएगा। ट्राउमेटिन जो है यह पौधों के जो घाव होता है, जख्म होता है, उसको भरने में सहायक होता है। तो सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न का एसिटिलीन जो है यह पादप हार्मोन नहीं है। अगला क्वेश्चन देखिए कि मनुष्य के शरीर की किस ग्रंथि से वृद्धि हार्मोन स्रावित होता है? तो फ्रेंड्स वृद्धि हार्मोन जो है यह पीयूष ग्रंथि से स्रावित होता है। पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्लैंड के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, मास्टर ग्रंथि के नाम से भी पीयूष ग्रंथि को जाना जाता है। और पीयूष ग्रंथि से ही टी एस एच हार्मोन जो है स्रावित होता है, जिसको कि वृद्धि हार्मोन कहा जाता है। और इसकी अधिकता से काफ़ी जो है लंबा शरीर हो जाता है, भीमकायत्व शरीर हो जाता है, और इसकी कमी से बौनापन होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि निम्नलिखित में से मीन वर्ग यानी कि मछली वर्ग से संबंधित है। तो देखिए मछली वर्ग में क्या क्या आते हैं, शार्क आता है, उसके बाद अगर बात करें तो रोहू, कतला, ये सारे जो है मीन वर्ग में आते हैं। वेल जो है यह मैमल में आता है, ठीक है, मैमल कैटेगरी में है। उसके बाद स्टार फिश की बात करें तो स्टार फिश जो है इकाइनोडर्मेटा में आता है, इकाइनोडर्मेटा में आता है, याद रखिएगा। स्टार फिश देख के ऐसा नहीं समझिए कि यह मछली वर्ग में आता है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए 29 नंबर की प्रत्यावर्ती धारा यानी कि अल्टरनेटिव करंट को डीसी धारा यानी कि डीसी में परिवर्तित करने वाली युक्ति को क्या कहते हैं? इसको कहा जाता है rectifier. Option number D correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि निम्नलिखित में से किस वर्ष प्लूटो को ग्रहों की सूची से बाहर कर दिया गया था? तो फ्रेंड्स सन 2006 में, सन 2006 में ध्यान रखना है आपको, सन 2006 में चेक गणराज्य यानी कि चेक रिपब्लिक, चेक गणराज्य एक देश है जिसकी राजधानी जो है वह पराग है। वहीं पर एक सम्मेलन हुआ था जिसको कि पराग सम्मेलन के नाम से जाना जाता है और इसी सम्मेलन में जो है प्लूटो को ग्रहों की सूची से बाहर कर दिया गया था। तो सन 2006 आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा 31 नंबर, और इसका आंसर फ्रेंड्स आपको कमेंट में देकर के बताना है। जिस प्रकार जूल ऊर्जा से संबंधित है उसी प्रकार पास्कल जो है किससे संबंधित होगा, इसका आंसर आपको कमेंट में देकर के बताना है। मुझे पूरी उम्मीद है कि आज का सेशन आपको काफ़ी पसंद आया हुआ है। पूरे डिटेल में मैंने आपको बताया है और डेली आपको एक सेट जो है प्रैक्टिस सेट मिलेगा और एक जो है सामान्य विज्ञान का सेट मिलेगा और जल्द ही हम लोग लूसेंट का जो है हिस्ट्री का भी सेट स्टार्ट कर देंगे। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। Thanks for watching.